हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Aaditi Dravid है फ्रॉम empower education और मैं Sanskrit पढ़ाती हूँ। तो आज हम Sanskrit व्याकरण का एक नया टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है sandhi prakrnm. तो Sanskrit भाषा हम सब जानते ही हैं कि Sanskrit भाषा में बहुत से संधि का उपयोग किया जाता है, बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। कोई भी श्लोक हो, महाकाव्य हो, गद्यांश हो, कथा हो या नाट, नाटक हो, तो इन सभी में संधि का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। तो संधि का अध्ययन करने के लिए हम पहले उसका परिभाषा, उसकी परिभाषा, उसके प्रकार, ये सब आज जानने वाले हैं। तो संधि यानी क्या? Sanskrit में कहा गया है वर्णानाम मेलनम संधि ही। तो इसका मतलब क्या है? संधि यानी दो या दो से अधिक वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। संधि का अर्थ है मेल। संधि को संहिता भी कहा जाता है। तो संधि कैसे बनती है, तो संधि के नियम क्या है, उसके लक्षण क्या है, तो आइए देखते हैं। जब ये दो वर्णों का मेल होता है, दो या दो से अधिक वर्णों का मेल होता है, तो ये मेल जब होता है तो वहाँ कोई आगम या नया शब्द उत्पन्न होता है, या कोई आदेश होता है, या कोई विकार यानी परिवर्तन होता है, कभी-कभी किसी वर्ण का लोप होता है। तो इस परिवर्तन से दो वर्णों के स्थान पर एक नया वर्ण भी आ जाता है। तो कहीं पर किसी वर्ण का लोप होता है और बीच में एक नया अक्षर भी आ जाता है। तो ये हुए इसके लक्षण। अब संधि के प्रकार क्या है? Sanskrit व्याकरण में मुख्य संधि के मुख्य तीन प्रकार होते हैं और वो है स्वर यानी अच संधि, दूसरा प्रकार है व्यंजन यानी हल संधि और तीसरा प्रकार है विसर्ग संधि। तो आज के इस वीडियो में हम संधि का पहला प्रकार स्वर संधि, इसका अध्ययन करने वाले हैं। तो स्वर संधि क्या है? स्वर संधि की व्याख्या है एक स्वर के साथ दूसरे स्वर के मेल होने से जो परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। यानी कि स्वर संधि जो होती है, दो अक्षरों का जो मेल होता है तो वो स्वरों में होता है। तो स्वर संधि के प्रकार है दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि और यण संधि। तो पहला प्रकार है दीर्घ संधि। इसके नियम देखते हैं। यदि पूर्व पद और उत्तर पद में समान अक वर्ण हो तो पूर्व और पर दोनों के स्थान पर दीर्घ एकादेश होता है। यानी कि समान वर्ण अगर सामने आते हैं तो जो दीर्घ स्वर होता है वो परिवर्तन होता है। यानी कि अ या आ के सामने अ या आ ऐसा अक्षर आता है तो आ होता है। ह्रस्व ई या दीर्घ ई के बाद ह्रस्व ई या दीर्घ ई आता है तो दीर्घ ई ही होता है। और ह्रस्व उ या दीर्घ उ के बाद ह्रस्व उ या दीर्घ उ आता है तो दीर्घ उ ही होता है। तो हम स्टेप बाय स्टेप इसके उदाहरण देखते हैं। पहला नियम है अ या आ के बाद अगर अ या आ आता है तो आ बनता है। तो उदाहरण देखते हैं, हिम अधिक अंशुः। यहाँ अगर हम हिम शब्द का वर्ण विच्छेद करेंगे तो वो होता है ह अधिक ई अधिक म अधिक अ, यानी अंत में म के, हिम के अंत में अ है और उसके आगे वाला जो शब्द है अंशुः, तो अंशुः में जो अ है और पहले वाला अ दोनों मिला के आ होता है तो शब्द बनता है हिमांशुः। इसी प्रकार हर एक शब्द का वर्ण विच्छेद हम करेंगे तो अंत में आने वाला वर्ण और आगे आने वाले शब्द का पहला वर्ण दोनों मिलाकर जो परिवर्तन है वो हम अब देखने वाले हैं प्रत्येक उदाहरण में। दूसरा प्रकार है हिम अधिक आलयः। हिम का म जो में म में जो अ है और आ, तो दोनों मिला के होते हैं आ, शब्द बनता है हिमालयः। पुस्तक अधिक आलय, पुस्तक के क में जो अ है और आलय का आ, दोनों मिला के होते हैं आ, और शब्द बन गया पुस्तकालयः। विद्या अधिक अपि, विद्या के द द्य में य आ है और अ है तो दोनों मिला के होते हैं आ, विद्या अपि, ऐसा शब्द बना है। तो आगे वाला देखते हैं, ह्रस्व ई या दीर्घ ई के बाद ह्रस्व ई या दीर्घ ई आता है तो दीर्घ ई होता है। इसके उदाहरण देखते हैं, मुनि अधिक इंद्रः, मुनीन्द्रः। मुनि के न में जो ह्रस्व ई है और आगे ह्रस्व ई है, दोनों ह्रस्व ई मिलाकर होते हैं दीर्घ ई, तो शब्द बनेगा मुनीन्द्रः। परि अधिक ईक्षा, यहाँ ह्रस्व ई के बाद दीर्घ ई आया है तो शब्द बनेगा परीक्षा। और महती अधिक इच्छा, यहाँ दीर्घ ई के बाद ह्रस्व ई आया है तो दीर्घ ई बनता है और शब्द बनेगा महतीच्छा। और रजनी अधिक ईशः, दोनों दीर्घ ई है तो दीर्घ ई ही बनेगा और शब्द बनता है रजनीशः। आगे वाला एग्जाम्पल है ह्रस्व उ या दीर्घ उ के बाद ह्रस्व उ या दीर्घ उ आता है तो दीर्घ उ ही बनता है। उदाहरण देखते हैं, भानु अधिक उदय, यहाँ दोनों ह्रस्व उ है और उसका बनेगा दीर्घ उ, तो शब्द बनता है भानुदयः।
सिंधु अधिक ऊर्मी, यहाँ पहले ह्रस्व उ है और बाद में दीर्घ उ है तो उसका ही शब्द, उसका अक्षर बनेगा दीर्घ उ, तो शब्द बनता है सिंधूर्मी। वधु अधिक उक्ति ही, यहाँ दीर्घ उ उसके बाद ह्रस्व उ आया है तो शब्द बनता है वधूक्ति ही। और भू अधिक ऊर्ध्वम, दोनों ही दीर्घ उ है तो उसका ही दीर्घ उ ही बनेगा, शब्द बनेगा भूर्ध्वम। अब दूसरा संधि का दूसरा प्रकार है स्वर संधि का गुण संधि, और उसके नियम है यदि अ या आ के बाद ह्रस्व अथवा दीर्घ ई उ और ऋ हो तो उन्हें क्रमशः ए ओ और अल होता है। यानी अ या आ के बाद ह्रस्व ई या दीर्घ ई आता है तो ए बनता है, यदि उ या दीर्घ उ आता है तो ओ बनता है, और अगर ऋ ये स्वर आए तो उसका अल बनता है। तो हर हर एक के अब हम उदाहरण देखते हैं। आगे का उदाहरण है अ या आ के बाद ह्रस्व ई या दीर्घ ई आता है तो ए बनता है। उदाहरण है वीर अधिक इंद्र, यहाँ अ के बाद ह्रस्व ई आया है तो शब्द बनेगा वीरेंद्र। परम अधिक ईश्वर, यहाँ अ के बाद दीर्घ ई आया है तो ए ही बनेगा और शब्द बनता है परमेश्वर। राजा अधिक इंद्र, यहाँ आ के बाद ह्रस्व ई आया है तो ए ही बनेगा और शब्द बनता है राजेंद्र। और चौथा एग्जाम्पल है महा अधिक ईश्वर, यहाँ आ के बाद दीर्घ ई आया है तो शब्द बनेगा महेश्वर। आगे का उदाहरण है अ या आ के बाद ह्रस्व उ या दीर्घ उ आता है तो ओ बनता है। उदाहरण है पुरुष अधिक उत्तमः, यहाँ अ के बाद ह्रस्व उ आया है और हमने नियम में देखा है कि उसका ओ बनेगा तो शब्द बनता है पुरुषोत्तमः। जल अधिक ऊर्मिः, यहाँ अ के बाद दीर्घ उ आया है और शब्द बनता है जलोर्मिः। गंगा अधिक उदकम, यहाँ आ के बाद उ आया है तो शब्द बनेगा गंगोदकम। और एग्जाम्पल चौथा चौथा एग्जाम्पल है लता अधिक ऊर्ध्वम, आ के बाद दीर्घ उ आया है तो शब्द बनेगा लतोर्ध्वम। और लास्ट एग्जाम्पल है अ या आ के बाद ऋ आया आता है तो उसका अल बनता है। हालांकि ऐसे एग्जाम्पल बहुत Sanskrit में बहुत कम देखने को मिलते हैं क्योंकि ऋ ये स्वर ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, फिर भी हम उसका एग्जाम्पल देखते हैं। तव अधिक लृकारः तवलकारः, माला अधिक लृकारः माललकारः और मम अधिक लृकारः ममलकारः।
आगे स्वर संधि का तीसरा प्रकार है वृद्धि संधि। यदि अ अथवा आ के बाद ए अथवा ऐ हो तो दोनों के स्थान पर ऐ बन जाता है, और अगर अ या आ के बाद ओ अथवा औ हो तो दोनों के स्थान पर औ हो जाता है। तो आगे हम उसका एग्जाम्पल देखते हैं। अ या आ के बाद ए या ऐ आता है तो उसका ऐ ऐ बनता है। उदाहरण है अद्य अधिक एव, यहाँ अ के बाद ए आया है तो शब्द बनेगा अद्यैव। अथ अधिक ऐक्यम, अ के बाद ऐ आया है तो भी ऐ ही बनेगा, शब्द बनता है अथैक्यम। यथा अधिक एव, यहाँ आ के बाद ए बना है तो शब्द बनता है यथैव। और महा अधिक ऐश्वर्यम, यहाँ आ के बाद ऐ आया है तो शब्द बनेगा महैश्वर्यम। यदि अ या आ के बाद ओ या औ आता है तो उसका औ ऐसा परिवर्तन होता है। उदाहरण देखते हैं, जल अधिक ओघः, यहाँ अ के बाद ओ आया है तो उसका औ बनता है और शब्द बनेगा जलौघः। तव अधिक औदार्यम, अ के बाद औ आया है तो उसका भी औ ही बनेगा, शब्द बनता है तवौदार्यम। महा अधिक ओघः, यहाँ आ के बाद ओ आया है तो शब्द बनता है महौघः। और चौथा शब्द है महा अधिक औषधि, आ के बाद औ आया है तो शब्द बनता है महौषधि। स्वर संधि का चौथा प्रकार है यण संधि। यदि ई ह्रस्व ई, दीर्घ ई, ह्रस्व उ, दीर्घ उ और ऋ इसके बाद कोई भी असमान स्वर आता है तो उन्हें यण कहते हैं। इसका मतलब है यण में जो शब्द अक्षर आते हैं तो वो होते हैं य, व, र। तो यदि ई आता है, ह्रस्व ई या दीर्घ ई आता है तो उसका य बनता है, और ह्रस्व उ या दीर्घ उ आता है तो उसका व बनता है, और अगर ऋ आता है तो उसका र हो जाता है। तो हम इस प्रत्येक के उदाहरण देखते हैं। यदि ई या दीर्घ ई के सामने कोई भी असमान स्वर आता है तो ये ये जो ई, ये ह्रस्व ई या दीर्घ ई है उसका य बनता है, और आगे वाले शब्द में जो भी कोई भी मात्रा हो तो वो मात्रा उसमें जुड़ जाती है, उस य में जुड़ जाती है और शब्द तैयार होता है। तो उदाहरण देखते हैं, यदि अधिक अपि, यहाँ ह्रस्व ई पहले वाले शब्द में यदि में ह्रस्व ई है और उसके बाद अ आया है तो इस ह्रस्व ई का य बनेगा और अ की मात्रा उसमें जुड़ जाती है तो शब्द बनता है यदि अधिक अपि यद्यपि।
दूसरा एग्जाम्पल है प्रति अधिक एकम। यहाँ ह्रस्व ई के बाद ए स्वर आया है तो इस ह्रस्व ई का य बनेगा और ए की मात्रा उसमें जुड़ जाएगी तो शब्द बनेगा प्रति अधिक एकम प्रत्येकम। अगले एग्जाम्पल में है मही अधिक एका। यहाँ दीर्घ ई के बाद ए ये असमान स्वर आया है तो दीर्घ ई का य बनेगा और ए की मात्रा उसमें जुड़ जाती है तो शब्द बनता है मह्येका। और गोदावरी अधिक ओघः, यहाँ दीर्घ ई के बाद ओ ये असमान स्वर आया है तो दीर्घ ई का य बनेगा और ओ की मात्रा उसमें जुड़ जाएगी, उसके बाद शब्द बनेगा गोदावर योगः। अब आगे वाले हम एग्जाम्पल देखते हैं। यदि ह्रस्व उ या दीर्घ उ के बाद कोई भी असमान स्वर आया आता है तो उस उ का व बनता है और पहले जैसे हमने देखा वैसे ही आगे वाले शब्द की मात्रा उसमें जुड़ जाती है। तो उसके उदाहरण देखते हैं। सु अधिक आगतम, तो यहाँ सु में ह्रस्व उ है और आगे आ ये असमान स्वर आया है तो उस ह्रस्व उ का व बनता है और आ की मात्रा उसमें जुड़ जाती है तो शब्द बनता है स्वागतम। करोतु अधिक इदम, यहाँ ह्रस्व उ के बाद ई ये असमान स्वर आया है तो ह्रस्व उ का व बनता है और ई की मात्रा जुड़ जाती है, फिर शब्द बनता है करोत्विदम। गुरु अधिक आदेशः, यहाँ गुरु में जो ह्रस्व उ है और उसका बनेगा व, फिर आ की मात्रा जुड़ जाएगी और शब्द बनेगा गुर्वादेशः। गच्छतु अधिक एकः, यहाँ ह्रस्व उ ही है और आगे ए ये असमान स्वर आया है तो ह्रस्व उ का व बनेगा और ए की मात्रा उसमें जुड़ जाएगी, फिर शब्द बनता है गच्छत्वेकः। आगे यदि रु या दीर्घ रु के बाद कोई भी असमान स्वर आता है तो उसका र बनता है उसके और वही आगे वाले शब्द की मात्रा उस र में जुड़ जाती है। उसके भी उदाहरण है पितृ अधिक आज्ञा, यहाँ पितृ में रु स्वर आता है अगर हम वर्ण विच्छेद करें तो, और आगे असमान स्वर आया है आ, तो पितृ रुकार का बनता है र और आ की मात्रा उसमें जुड़कर शब्द बनेगा पित्राज्ञा। दूसरा एग्जाम्पल है मातृ अधिक इच्छा, यहाँ रु के बाद ई ये असमान स्वर आया है तो यहाँ रु के जगह र बनेगा और ई की मात्रा उसमें जुड़ जाएगी, फिर शब्द बनेगा मातृच्छा। तो इसी प्रकार हमने स्वर संधि के सब प्रकार देखे हैं और हमने इसे बहुत अच्छी तरह से समझा है, तो उसके बहुत से एग्जाम्पल आप भी पढ़ाई कर स्टडी कर लीजिए। और हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर उसे Like करें, Share करें या फिर Subscribe करें। Thank you.